Hello dear students, welcome to Smart Knowledge. और आज की जो वीडियो है प्यारे बच्चों, उसमें हम सिलेबस को डिस्कस करने वाले हैं फॉर क्लास एट्थ। क्लास एट्थ का साइंस का सिलेबस जो है इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। जैसे कि आप सभी बच्चे जानते हो कि आपका जो मिड टर्म एग्ज़ाम है वो आपका हो चुका है और उसमें आपने जो सिलेबस कंप्लीट किया है, सो, वो जो सिलेबस है वो आपके फाइनल एग्ज़ाम में आएगा या नहीं आएगा वो भी हम इसमें डिस्कस करेंगे। सो, देखिए ये आपका जो है फर्स्ट टर्म का सिलेबस था। अगर हम देखें तो चैप्टर नाइन आपका जो है क्लास सिक्स से लिया गया था, क्लास सेवन से आपका न्यूट्रिशन इन प्लांट्स लिया गया था, क्लास एट्थ में जो आपका चैप्टर सेकंड है माइक्रो ऑर्गेनिज्म वाला वो चैप्टर आपका लिया गया था बच्चों। और क्लास सिक्स से ही कंपोनेंट्स ऑफ फूड इसके क्वेश्चन भी आपके पेपर में आए थे। Class seventh acid bases and salt है और class eighth material metal and non metal धातु और अधातु वाला, ठीक है। इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में ही चैप्टर जो है वो सेम ही है। उसके बाद देखिए क्लास एट्थ का ही आपका चैप्टर इलेवन है फोर्स एंड प्रेशर यानी बल और दाब वाला। अब यहाँ पे जो आपका सेकंड टर्म का सिलेबस है उसमें आपका देखिए क्लास सिक्स्थ का जो सिलेबस आएगा उसमें आपका चैप्टर इलेवन है लाइट शेडोज एंड रिफ्लेक्शन, ठीक है। लाइट शेडोज एंड रिफ्लेक्शन ये वाला चैप्टर है, यानी जो प्रकाश वाला है, प्रकाश छाया और उसका परावर्तन। उसके बाद क्लास सेवेंथ का टॉपिक रहेगा आपका चैप्टर फिफ्टीन लाइट वाला, प्रकाश वाला, वो आपके सिलेबस में आपको कवर करना है। क्लास एट्थ का जो चैप्टर है आपका चैप्टर सिक्सटीन यानी लाइट, यानी देखिए क्लास सिक्स्थ से आपको जो लाइट का चैप्टर है वो कवर करते हुए आना है, क्योंकि आपने कोविड टाइम में नहीं किए हुए अच्छे से चैप्टर, तो वो सारे आपको यहाँ पे कवर करने हैं। सिक्स्थ का लाइट है, फिर सेवन्थ का लाइट वाला चैप्टर और फिर एट्थ का लाइट वाला चैप्टर। तो कुछ इस तरह से आपको जो सिलेबस है वो करना है। तो ये तो हो गया हमारा लाइट वाला चैप्टर। उसके बाद जो आपको करना है क्लास सिक्स्थ का चैप्टर नाइन है living organism and their surroundings, और क्लास एट्थ का चैप्टर नाइन है रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स। तो ये बहुत ही इजी सा आपका सिलेबस है, तो ये आपको कंप्लीट कवर करना है। अब आपको जो दिया गया है the whole syllabus must be completed by thirty first January, तो आपके टीचर्स को आपको syllabus complete thirty first of January तक करा देना है। और revision of syllabus for annual examination, अब जो हम बात कर रहे थे कि आपका जो एस ए वन का एग्जाम हो चुका है, क्या वो सिलेबस भी आपका फाइनल में आने वाला है? तो जी बच्चों बिल्कुल आने वाला है। जो सिलेबस है आपका वो एनुअल एग्ज़ाम जो होगा वो आपका जो एस ए वन जो आपको पेपर दे चुके हो वो भी, और जो अब आप करने वाले हो वो भी कंप्लीट सिलेबस आपका एनुअल एग्ज़ाम में आने वाला है। और क्योंकि एक लाइन में बिल्कुल साफ-साफ लिखा गया है सिलेबस में, annual examination will be based on complete annual syllabus. जो annual syllabus है उसके ऊपर बेस्ड आपका एनुअल एग्जामिनेशन रहेगा, तो कंप्लीट आपको रिवीजन करनी होगी, ठीक है।
एंड जो ये ऊपर चैप्टर दिए गए हैं ये तो सारे आपको करने हैं अपने असेसमेंट के लिए, यानी जो पेपर में आने वाले हैं। और बाकी जो चैप्टर रह गए हैं वो भी अगर आपके टीचर कराना चाहें तो वो सब्जेक्ट लर्निंग एनरिचमेंट के लिए आपको करा सकते हैं। सो ये था बच्चों आपका एट्थ क्लास का सिलेबस। तो यहाँ से आप अपनी कॉपी में आप लिख सकते हो, मार्क कर सकते हो कि कौन-कौन से चैप्टर आपको करने हैं। सो आई होप आपको ज़रूर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। अगर बच्चों आप वीडियो हेल्पफुल है तो ज़रूर लाइक कर देना, शेयर कर देना और इसी तरह चैनल के साथ जुड़े रहना। So thanks for watching, have a nice day.